खारगे जी, वेनु गोपाल जी, सोलांकी जी, तारिक कर्रा जी, गुलाम एमद मीर जी, विकार रसूल जी, रमन भल्ला जी, तार अशंद जी, छोदरी लाल सिंग जी, कॉंग्रेस के हमारे सारे नेता, प्यारे कार्यकरता, आप सबका यहां बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार, चार स्टेट्स के चुनाओं हैं, और कुछ दिन पहले खारगे जी और मेरी बात चल रही थी, चुनाओं के बारे में, तो हमने मिलकर डिसिजन लिया, कि हम दोनों को सबसे पहले, जमू कश्मीर जाना चाहिए, चुनाओं के कारण, सिर्फ चुनाओं के कारण नहीं, मगर क्योंकि हम, जमू कश्मीर के लोगों को, और देश के लोगों को एक मेसेज देना चाहते हैं, देखिए, आजादी से, आजादी के बाद पहली बार, किसी स्टेट को यूनियन टेरिट्री बनाया गया है, मतलब हिंदुस्तान में, स्टेट्स को डिवाइड कर दिया गया, उत्राखंड बना, जारखंड बना, तलेंगाना बना, यूनियन टेरिट्री इस को स्टेट में बदल दिया, मगर कभी भी स्टेट से यूनियन टेरिट्री नहीं बनी, मतलब हिंदुस्तान की हिस्ट्री में रेप्रेजेंटेशन का बढ़ावा ही हुआ है, जादा representation दिया गया है जारकंड के लोगों को representation दिया गया तलंगाना के लोगों को representation दिया गया मगर एक यू धारण है जहाँ लोगों से representation छीना गया वो है जम्मु कश्म History में ये पहली बार हुआ है और इसका नतीजा आपने रिखा है अड्मिनिस्ट्रेटर कहते हैं मगर सच मुझ में उनको महराजा कहना चाहिए एम्परर कहना चाहिए किंग कहना चाहिए और पूरा का पूरा जो फाइदा हो रहा है वो जमू के लोगों का नहीं हो रहा है कश्मीर के लोगों का नहीं हो रहा है बाहर के लोगों का हो रहा है चाहे छोटे मैं स्टेट का नाम नहीं लूँगा चाहे छोटे कॉंट्राक्स हो बड़े कॉंट्राक्स हो सरकार में पोजिशन्स हो आप लोगों को कोई फाइदा नहीं हो रहा है आप लोगों को सिर्फ नुकसान हो रहा है इसलिए हम चाहते थे, कि चुनाव से पहले, आपका Statehood आपको वापस दिया जाए अब ठीक है इन्होंने चुनाव पहले कर दिया मगर हम अभी भी चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी, आपके State की लगाम आपके हाथ में वापस दी जाए मतलब आपको स्केट हुड एक बार फिर से मिले आपके बीच में मेरे बीच में आप रिष्टा जानते हो ये राजनेतिक रिष्टा नहीं है जैसे मैंने कहा महबत का रिष्टा है परिवारिक रिष्टा है मेरा परिवार आपके स्केट से ही आता है तो आपको ये सोच के चलना है कि दिल्ली में आपका सिभाई मैं हूँ जो भी आप चाहेंगे जो भी आप चाहेंगे मेरे दर्वाजे आपके लिए खुले हैं आपको सरफ ओर्डर देना है और मैं यहाँ हजिर हो जाओंगा देखिए शायद रमन बल्ला जी ने कहा ठर जाएए मैडम खतम करने दीजे अभी नहीं मैडम बात ने कर ले ना डिस्टाब मत कीजे रमन बल्ला जी ने कहा उन्होंने कहा कि देखिए मैं कॉंग्रेस पार्टी का सिपाई हूँ रमन बल्ला जी आप सिपाई नहीं है आप कॉंग्रेस पार्टी के जेनरल है और आप जैसे अलग-अलग जेनरल थड़े हुए यहाँ पे सिपाई तो ये है कारे करता और मैं चाहता हूँ कि जेनरल की भी इस पार्टी की भी रिस्पेक्ट हो गटबंदन हो रहा है मैं चाहता हूँ कि जो भी गटबंदन हो उससे हमारे कार्य करताऊं को सिपाईयों को और हमारे कमांडर्स को रिस्पेक्ट मिले इस्जत मिले आप लोग हमारे लड़ते हो और ये विचारधारा की लड़ाई है Congress Party की विचारधारा और RSS की विचारधारा के बीच में लड़ाई है आपने देखा होगा चुनाव से पहले प्रधान मंत्री यू भाशन देते थे देखा आपने मैं आपको बता रहा हूँ आप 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 गलत फेह में मत हो Congress Party के कार्यकरता ने मैं बता रहा हूँ आपको Congress Party के कार्यकरता ने हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री से Constitution पर ऐसे ये करवा दिया ये आपकी देन आपका काम है और मैं तो Parliament में बैठता हूँ मुझे तो फिलकुल सामने दिखते हैं मैं आपको बता रहा हूँ कि आपने हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री की जो confidence थी उसको खतम कर दिया उड़ा दिया मतलब कॉंग्रेस के कार्यकरता ने उनको इतना psychological tension दिया कि उनकी psychology कलाप्स कर गई और वो जो प्रधान मंत्री थे सचा ये पूरा देश देख पा रहा है जो चुनाओं से पहले प्रधान मंत्री थे जिनका direct connection direct connection जिनका उपर था वो प्रधान मंत्री नहीं रहे और ये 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 आप लोगों का काम है क्यूं क्यूंकि कठिनाई के समय जब कठिनाई थी जब आपकी विचारधारा पर आक्रमन हो रहा था तो आप लोग कॉंग्रेस पार्टी का जंडा लिए गूम रहे थे ये सचाई है बहुत सारे लोग बहुत सारे लोग जंडा फेक कर भाग गए आप नहीं गए आप खड़े रहे आपने लाठी खाई गोली खाई गाली खाई मगर आप एक इंच पीछे नहीं हटे इसलिए मैं आपको कॉंग्रेस पार्टी के बबरशेर कहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि ठीक है चुनाओं में टिकेट बाटे जाते हैं बड़े बड़े नेताओं को टिकेट बाटे जाते हैं मगर मैं ये भी चाहता हूँ कि हमारे कार्यकरताओं को भी MLA बनने का मौका मिले तो कर्रा साब वेनुगोपल जी मेर साब मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि मैं उधारन देखना चाहता हूँ जहां जमीनी कार्यकरताओं को MLA का टिकेट दिया गया और वो विधान सवा तक पहुंचा हूँ पूरे देश में पूरे देश में बीजेपी के विचारधारा ने बेरोजगारी फैला दी है आपको फर्स्ट हैंड दिख रहा है जम्मू में भी बेरोजगारी फैलती जारी है महंगाई बढ़ती जारी है पूरे देश में हम इन से लड़ रहे हैं जहां भी आप नोटिस कीजिए चुनाओ के बाद जहां भी ये कोई बदमाशी करने की कोशिश करते हैं जहां भी बदमाशी करने की कोशिश करते हैं हम उनको वहां सामने खड़े मिलते हैं ये लाटरल एंट्री का किया ना इन्होंने अदानी जी मदद करने की कोशिश की ना वहां पर हम खड़े हो गए उसको कैंसल कर दिया तो हम इनको छोडने वाले नहीं थोड़िसी बदमाची की कॉंग्रेश पर्टी के सारे के सारे कार्यकरता इनके सामने ने खड़े दिखाई देंगे और जो बिल गलत बिल ये पास करने की कोशिश करेंगे उस बिल को हम रद कवरा देंगे हम उपोजिशन में बैठें मगर सरकार को कॉंग्रिस पार्टी का कारिकरता चलाएगा आप सरका अच्छा देखिए एक और लड़ाई है जमू का कल्चर है जमू की हिस्ट्री है यहां माता वैशनु देवी कि यह जमीन है आपका जीने का तरीका है आपका सोचने का तरीका है वो अलग है जमू का अलग है केरल का अलग है करनाटक का अलग है उत्तर प्रदेश का अलग है हम चाहते हैं कि हर जगे का कल्चर उनके उनकी हिस्ट्री उनकी भाषा इन चीजों की रक्षा हो हम चाहते हैं कि आपकी आवाज आपकी आवाज आपकी सरकार में हो और जो आप चाहते हैं कश्मीर के लिए जो आप चाहते हैं जो आपके दिल में है वो हो अब BJP की दूसरी सोच है वो पूरे देश को नागपुर से चलाना चाते हैं वो सोचते हैं कि रिमोट कंट्रोल से पूरा देश चले चाहे जमू कश्मीर हो चाहे महराष्टरा हो भई यह जो आप शकायत दे रहे हो न कि बाहर के लोग पूरा का पूरा फाइदा उठा रहे हैं आप महराष्टरा जाएए वहाँ पूछिए वो भी आपको यही कहेंगे कि भईया महराष्टरा में भी बाहर के लोग फाइदा उठा रहे हैं तो यह सिर्फ आपके यहां नहीं हो रहा है यह इनकी सोच है सेंट्रलाइज करने की सोच है हमारी सोच करने की है हम चाहते हैं कि पंचाइती राज हो मन्रेगा हो पंचाइतों में आपके Decisions लिए जाए विधान सभा में में आपके Decisions लिए जाए लोग सभा में आपके अवाज पहुचे कभी कभी हमारी पार्टी में problem हो जाती मैं खुल के बोल रहा हूँ, कभी-कभी contradiction हो जाता है, कोई हमारा आदमी कहता है नहीं भई मैं तो महरास्टा की बात करूँगा और पार्टी में tension होती है, हम कहते हैं नहीं, तुम बोलो, तुमें करना है, तुम खुल के बोलो, तुमें अपना मुद्धा उठाना है, हम manage करेंगे तो हम किसी के आवास दबाने की कोशिश नहीं करते हैं, और मीटिया में हमारा नुकसान भी होता है, कभी-कभी लोग कहते हैं, देखिए कि उस पार्टी में अलग-अलग विचारधारा हैं, क्योंकि हम पूरे देश को चलाते हैं, और हम चाहते हैं कि देश के लोगों की अवास अलग-अलग अवास, अलग-अलग भाशाएं अलग-अलग जात यह सब सुनाई दे तो मैं यह आपके आपसे कहना चाहता हूँ हम स्टेटुड चाहते हैं हम चाहते हैं कि यह जो आपके दिल में है जिस प्रकार से आप अपने स्टेट को चलाना चाहते हो उसी प्रकार से आप चलाओ इसलिए हम यह मैसेज देने आए दिल से आपका धनेवाद करना चाहता हूँ आपने आप आपने आप कॉंग्रेस पार्टी के कार्यकरता उने शायद आप भी नहीं समझ सकते कि आपने किया क्या मैं यहां से देख रहा हूँ और मैं कह रहा हूँ कि कॉंग्रेस पार्टी के कार्यकरता ने हिंदुस्तान के लोक तंत्र को बचाया है डिमोक्रिसी को बचाया है अभी एक दो और कदम लेने हैं वो आप ले लोगे मगर आपने इस चुनाव में कॉंस्टिटूशन को और हिंदुस्तान के लोक तंत्र को बचाया है इसके लिए मैं आप सबको दिल से बधाई देना तरता हूँ धन्यवाद जैहिंद नमस्कार